सब ये खबरों से जुड़ी किसे भी छोटी या बड़ी अपडेट को पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल खबरी चौखट को और किसे भी नोटिफिकीशन को पाने के लिए बैल आइकन को दबाना ना भूलें क्योंकि हम रखते हैं चप्पे चप्पे पर नज़ मद प्रदेश के सतना जिले में त्रिकूट परवत पर देवी सारदा का एक अतिप्रचीन मंदिर हैं इस मंदिर से चमतकार के कई किस्से जुड़े हैं देवी सारदा का यह मंदिर देश के बामन सक्तिपीठो में भी सामिल पराणिक मानिता है कि जब देवी सती को अपने क मैहर पड़ गया। साल भर इस सक्तिपीट में भक्तों का तांता लगा रहता है। लेकिन नौरात्री के दिनों में यहां लाखों की संख्या में भक्त मासारदा के दर्सन करने पहुचते हैं। मंदिर में नवरात्री के दिनों में पैर रखने की जगे भी नहीं होती है भक्त माता की एक जलक पाने के लिए दूर दूर तक कतार लगाए दर्सन की आस में खड़े रहते हैं करीब 1063 सीडियां चढ़ने के बाद दर्सनार्थियों को माता के दर्सन होते हैं मेहर के सारदा मंदिर से चमतकार के कई किस्से जुड़े हैं उन्हें में से एक किस्सा है देवी की सबसे पहली पूजा का कहा जाता है कि मंदिर में देवी सारदा की सबसे पहली पूजा हुजारी नहीं बलकि उनके भग आला उदल करते हैं हर दिन रात में मंदिर की आखरी आरती के बाद मंदिर के दर्वाजे बंद कर दिये जाते हैं। लेकिन हर सुबह जब मंदिर को खोला जाता है तो देवी मा की प्रतिमा पर ताजी फूल चड़े हुए मिलते हैं। आज तक किसी ने भी मंदिर में किसी को आते जाते नहीं देखा। सारे दरवाजे बंध होने के बाद भी नेमित तौर पर मंदिर में देवी मा की पूजा करने के प्रमाण मिलते हैं। कई बार इस रहस को जानने की कोशिस भी की गए लिकिन इसके राज से आज तक कोई परदा नहीं उठा सका। मद्द प्रदेश के सतना जिले में मैहर तहसील के पास रिकूट परवत पर इस्थित करीब 600 फिट उची पहाड़ी पर मंदिर ये इस्थित है। मंदिर की गिंती देश के बामन सक्ति पीठों में होती है। मंदिर तक पहुचने के लिए 1063 सीडियां चड़नी पड़ती है। पूड़ी एक मान्यता ये भी है कि यहां सर्व प्रथम आदिगुरू संकराचार ने नौमी दस्मी सताब्दी में पूजा अर्चना की थी माता सार्दा की पूजा की स्थापना पिक्रम समबत 569 में की गई थी। ऐसी ही रोचक खबरों के लिए जुड़े रहें खबरी च को अर्चना की आधा खबरी प्रेव प्रेव जुड़े तो की रिताधि